दोस्तों आज का जो वीडियो रहने वाला है आपकी डिमांड पे था। एक कमेंट था कि सर काफ़ी डिफ़िकल्टी हो रही है, काफ़ी दिक्कत आ रही है साइट को साइट पे लेबर हैंडल करने में, मतलब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है कि लेबर जो है वो आउटपुट नहीं दे रही है, सुन रही नहीं है। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम रहती है फ्रेशर जब साइट पे जाते हैं, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलती है as a site engineer site पे। तो इस चीज़ को कैसे हैंडल किया जाता है, कैसे मैंने किया, वो सब चीज़ें आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो कंप्लीट वीडियो देखो, लेकिन उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो। सबसे पहले जब आप साइट पे जाते हो तो मोस्टली जो काम दिया जाता है एज ए site engineer वो साइट सुपरवाइज़र का ही रहता है आपका, कि आपको लेबर हैंडल करनी पड़ती है स्टार्टिंग में जाके। और दिक्कत सबसे ज़्यादा आती है लेबर सुनती नहीं है। सुन, पहले हमने समझना है सुनती क्यों नहीं है, क्या दिक्कत है। सुनती इसलिए नहीं है, देखो क्या होता है, लेबर काफ़ी टाइम से साइट पे काम कर रही है और आप एज ए फ्रेशर जाते हो और आपको प्रैक्टिकल का थोड़ा भी नॉलेज नहीं होता है, और जो लेबर होती है उसको प्रैक्टिकल का काफ़ी ज़्यादा नॉलेज होता है। और जब वो आपको जज करती है, आपको देखती है कि इसको तो कुछ पता ही नहीं है, उनको लगता है कि मतलब ये जो नया इंजीनियर लगा है यहाँ पे तो इसको आता ही नहीं है कुछ, उनको ये नॉलेज नहीं है कि आ, क्या स्टडी सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम क्या है इंडिया का, और वहाँ प्रैक्टिकल कुछ है ही नहीं तो आएगा कहाँ से। लेकिन थियोरेटिकल टेक्निकल उनसे ज़्यादा नॉलेज होगा आपको, लेकिन उनको उससे लेना देना नहीं है कुछ भी। तो इस चक्कर में क्या होता है, वो आपसे सुनती नहीं है। तो इस चीज़ को कैसे काउंटर करना है, आ, मैं आपको कहूँ सबसे पहले एक चीज़ आपको करनी है, जब भी आप साइट पे जाओ, लेबर से काम करवाने जाओ, ईगो लेके कब मत जाओ। मतलब ऐसा ईगो मत रखो कि मैंने तो बीटेक की है या डिप्लोमा की है तो मैं तो खतरनाक इनसे मैं जैसे वैसे काम करवाऊंगा, गुस्सा करूंगा, तो इससे कुछ नहीं होने वाला है। पहली चीज़ ये तो पहले जाते ही उनसे थोड़ा कॉर्पोरेट करो, मतलब ठीक है, आ, मतलब इतना जैसे जिस तरीके से वो काम करना चाहते हैं उस तरीके से करने दो। नोटिस करो पहले जाके, मतलब थोड़े दस पंद्रह दिन करने दो, आपको लेबर मिल गई, आपने लगा दिए चार आदमी जो भी एक्सकवेशन कर रहे हैं, सरिया बांध रहे हैं, तो करने दो, नोटिस करो। और जितना मैं बोलूँगा, जितना कम बोल सको उतना कम बोलो। अब बोलना इन the sense ये नहीं कि काम नहीं दिखाना है, काम दिखाओ, लेकिन जो भी चीज़ आप बोलो उनको वो पूरा फैक्ट के साथ होनी चाहिए, आपको उस चीज़ का नॉलेज होना चाहिए। क्योंकि अगर आप कुछ और तरीके से बोलोगे और उसको वो पता होगा ऐसे नहीं ऐसे होता, तो वो आप पे चढ़ जाएगा, ये तो गारंटी है, वो आप पे चढ़ेगा ही चढ़ेगा। तो आपको थोड़ा उतना बोलना है और जो भी काम करवाना है, ठीक है, वो प्यार से करवाइए, उससे पूछिए कि आपको चलो ये बीम की बीम की बाइंडिंग करनी है, सरिया बांधना है, तो उससे थोड़ा उससे सीखो, थोड़ा अपने से बताओ और प्यार से वो काम करवा लो, तो वो सबसे ज़्यादा ईजी होता है किसी लेबर से काम निकलवाना, ठीक है, स्टार्टिंग में। दूसरी चीज़ होती है, काफ़ी लोग बोलते हैं कि स्ट्रिक्ट रहो तो काम आउटपुट जल्दी निकलेगा, या पोलाइट रहो। दो चीज़ें हैं, स्ट्रिक्ट या पोलाइट। तो मेरे ख्याल में कुछ इंजीनियर होते हैं जो स्ट्रिक्ट रह के भी काम करवाते हैं, लेकिन वो मेरे ख्याल में एक प्रोफेशनल तरीका नहीं है किसी से काम करवाना। वो भी लेबर है, आदमी है, उसका भी मतलब आउटपुट जितना आपको लगता है कि निकलना चाहिए उतना निकाल रहा है, तो उससे ज़्यादा कुछ उसको नहीं बोलना है। तो पोलाइट रहो और अच्छे से अगर समझाओगे वो काम आपको करके देगा। दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है साइट पे, दूसरी चीज़ उस चीज़ को टारगेट देना है। पहले तो उस जो भी वर्क होने वाला है उसके बारे, बारे में स्टडी कर लो, मतलब आप साइट पे जा रहे हो उसके बारे में स्टडी कर लो कि क्या काम है, कितने आदमी इस काम को लगेगा और कितना जल्दी ये काम होता है, पूरे प्रोसीजर वगैरह सब कुछ पता करके फिर साइट पे जाओ और लेबर को टारगेट, टारगेट दो कि आज तीन या चार घंटे में चीज़ ख़त्म कर लेना, तो उसके बाद तेरे को दूसरा काम देंगे या उसके बाद तू आराम करना या जो भी है, मतलब उसको टारगेट दे दो। और जब किसी काम का किसी लेबर को आप टारगेट दोगे तो वो आउटपुट निकाल के देता है। ये मतलब एक प्रोडक्टिविटी रूल है। तो उसको टारगेट दे देना है कि हमने पीसीसी करनी है इस जगह की, चलो एक्सकेवेशन वो कर रहे हैं, मैं एग्जांपल लेता हूँ, एक एक्सकेवेशन कर रहा है, एक खड्डा खोद रहा है भाई एक मीटर बाई एक मीटर का, उसको बोल दो कि चार घंटे बाद टीएम आ रहा है भाई, तेरे को एक्सकेवेट करके देना है, जल्दी से जल्दी कर देना, ठीक है। तो वो जब उसको टारगेट दिया होगा तो वो भले बीच में बैठ रहा है कर रहा है, तो वो वैसे करके आपको आउटपुट करके दे देगा, ये हमेशा देखा गया। दूसरा, हर एक साइड पे एक लेबर ज़रूर होती है, मतलब लगा लो चार आदमी लगे, उनमें से एक ढीठ होगा, ढीठ इन द सेंस वो काम नहीं करेगा, मतलब वर्क को डिले करेगा, दूसरों को भी उसी में लगाए रहेगा, देखेगा, क्योंकि आप जब उसको कुछ बोलोगे तो वो आगे से क्या पता रिप्लाई, बुरा रिप्लाई करे या सुने ही नहीं, तो वो एरोगेंट सा हो सकता है। एक होता है लेबर हर एक में, वो काम को डिले भी करेगा, इधर उधर भागेगा, उसको भी टारगेट दो और पॉसिबल हो वो तीन लेबर को वहीं रहने दो, उस लेबर को कहीं और आगे पीछे लगा दो, किसी सुपरवाइज़र को दे दो, फोरमैन को दे दो, ऐसा काम दो कि उसको वो तो करना ही पड़ेगा, अगर वो वो काम नहीं करेगा तो दस बीस बंदों का काम रोक रहा है, ऐसा काम उसको दे देना। धीरे धीरे वो सीख जाएगा कि मेरे को आ, मतलब रगड़ा लग रहा है भाई अभी, तो वो धीरे धीरे जो भी काम में डालोगे वो तो वहाँ पे आउटपुट देना आपको स्टार्ट कर देगा। और और लेबर से एक रिलेशन बना के रखो, मतलब एक इमोशनल रिलेशन रखो कि उन अब मतलब उसको आ, आ, लगना चाहिए कि जो सर काम करवा रहे हैं, नहीं इनको भी फील हो रहा है कि काफ़ी टफ काम है, इसमें जान लगती है, टाइम लगता है, क्योंकि अभी समर का टाइम होगा तो बहुत दिक्कत होती है लेबर को भी काम करने में, वैसे ही विंटर होगा तो बहुत, तो मतलब बहुत हार्श कंडीशन में काम करना पड़ता है लेबर को। तो उनसे थोड़ा ये रखो कि नहीं इनको फ़र्क पड़ रहा है, जब वो बोलते हैं, मतलब आपको लगता है अगर वो आउटपुट दे रहे हैं तो उनको तारीफ़ करो, शाबाश करो। तो और जब मतलब लग रहा है कि दो घंटे से लगे तो उनको बोलो कि चलो दस मिनट बैठो, आप काम कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब उससे क्या होगा, जब आपका एक रिलेशन बन जाएगा, लेबर आपकी सुनने लग पड़ेगी। और ये मोस्टली मैंने साइट पे देखा है, चार सुपरवाइज़र हैं हमारे, ठीक है, एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं, चार एग्जाम्पल क्या है हमारी साइट पे ऐसा ही है, तो चार सुपरवाइज़र हैं, उसमें से एक एरोगेंट सा है, मतलब बहुत गुस्सा चिल्लाता उलाता है, काम भी करके देता है, वो ऐसा नहीं है कि काम करके नहीं देता है, लेकिन दूसरे जो सुपरवाइज़र हैं वो अच्छे से हैं, जहाँ उनको पता है कि यहाँ एक आदमी का काम है तो वहाँ वो दो आदमी को डालते हैं और जो दो घंटे में काम होना वो एक घंटे में करके दे रहे हैं।
सारे जेह्का ओह् लभदा नी इसी जागतै गी म्हल्ले दा पैरें पेई जंदा।
तो उससे क्या है, लेबर का लेबर का थोड़ा माइंड सेट रहता है कि नहीं सर को हमारी केयर है, दो बंदे डाले हैं इन्होंने तो हम जल्दी करके इसको दे देंगे, ये चीज़ भी होती है। दूसरी चीज़ होती है कि उनका जो मतलब जब आ, टाइम होता है एक लेबर का कि इतने घंटे उसको काम करना है। जब उसको एक्स्ट्रा ओवर होते हैं तो उसको कुछ बिस्किट वगैरह दे दो, स्नैक्स दे दो शाम को, जहाँ एक्स्ट्रा ओवर एक घंटा एक्स्ट्रा डाल दो। आपको एक हमेशा एक एक दो लेबर ऐसी रखनी है अपनी साइड पे जो आपसे काफ़ी ज़्यादा अटैच हो और कुछ भी काम, क्योंकि छोटे मोटे काम के लिए लेबर नहीं उठती है यहाँ से वहाँ, तो वो दिक्कत हो जाती है। और आपको एक दो लेबर रखनी है जिनको एक्स्ट्रा और दे दो यार, एक दो घंटे से ना बड़ी इतनी बड़ी कंपनी उसको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। आप, आपको लगता है कि वो आउटपुट दे रहा है और लेबर की कुछ क्या कुछ दिहाड़ी है, कुछ दिहाड़ी नहीं है, उनको चार पाँच सौ रुपये दिहाड़ी दे रहे हैं, तो आपको लगता है तो एक घंटा दे, एक घंटा एक्स्ट्रा मतलब बीस तीस रुपये उसको एक्स्ट्रा ऐड कर देने, उसका जो कार्ड रहता है जिसमें वो उसकी वगैरह सैलरी वगैरह लिखते हैं, तो वो चीज़ आपको ध्यान रखनी। दूसरा, अगर कोई लेबर है बहुत ही ज़्यादा नहीं सुन रही है, ये नहीं है, तो आप सीधा उसके कॉन्ट्रैक्टर से बात करो। आप जितना एज ए Civil Engineer उसको बोलोगे, टोकोगे, तो आपसे मतलब वो रिस्पेक्ट करना छोड़ देगा आपको। और आप प्रोफेशनली ये मेरे ख्याल में सही चीज़ नहीं है कि वो आपको बोलता कुछ बोल रहा है, आप उसको बोल रहे हो, तो ये कभी नहीं करना, ना किसी को अब्यूज़ करना, ना उसकी अब्यूज़ सुनना। अगर आपको लगता है कि ये नहीं चल रहा है तो आप किसी सीनियर इंजीनियर से बात करेगा, वो कॉन्ट्रैक्टर से करेगा, तो वो थोड़ा प्रोफेशनली उस चीज़ को हैंडल करना सीखो, ठीक है। और लेबर सुन रही नहीं है तो उसके कुछ टैक्ट हैं, कुछ समझो कि किस वजह से नहीं सुन रही है, क्या नहीं है। हर साइड पे अलग कंडीशन होती है, वो चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। और लेबर को कभी डर नहीं होगा कि आप सोचोगे कि मैं इसको धमकाऊंगा कि कल निकाल दूंगा तो ये वो, तो वो कल निकाल दूंगा बोलोगे, वो आज का काम भी नहीं करके देगा आपको, क्योंकि उसको तो कोई दिक्कत नहीं। अगर आज निकाल दोगे तो वो दूसरी जगह लग जाएगा, दिक्कत आपको है। तो आपको काम निकलवाना आना चाहिए। तो काम कैसे निकलवाना है, मेरे ख्याल में पोलाइट से करो, वर्क का नॉलेज रखो और कम से कम बोलो और टारगेट दो। ये चार पांच चीज़ें अगर आप करते हो तो आपकी जो लेबर है आपसे अच्छा काम करके भी देगी और आपकी सुनेगी भी। I hope आपको आपका आंसर मिल गया होगा कि क्या करना है साइड पे ऐसे फ्रेशर। ऐसे ही क्वेश्चन पूछते रहो कमेंट में, हम वीडियोस लाते रहेंगे जो आपको प्रैक्टिकली हेल्प करेंगी साइड पे। Thank you guys.